श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़ तरह के परिणाम ला रहे हैं। परिणाम ला रहे हैं। प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है। अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी हैं। तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा सचेत रहे, शान्त रहे। जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे। अगर स्वास्त की बात करें। तो स्वास्त के लिए समय अनुकुल नहीं है, कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी। जो लोग पहले से बीमार हैं, उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा। सेहत से संबंदी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में सता सकती है। दोस्तो इस दिन परिशानिया, नुक्सान या स्वास्ते से जुड़ी परिशानिया आपको सताए, तो मंदिर जाकर भगवान का दर्शन जरूर करें, और एक रुपे का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डालें। आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूले। और इस दिन चंदनिया के सरकातिलग अपने माथे पर जरूर लगाए। इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है। कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो जादा चरहेगा। दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे। देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है। हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते। इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है। हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं। हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते। तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है। इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे। दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है स नाथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप उत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चचत के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चचत के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबाड जमा दिखता है जी हाँ, जो चीज़े हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते है लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा negative effect डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरे से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप सुतरा रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुतरी रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ, सीडियों के नीचे कूडा, कच्रा, कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों, इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साब सुत्री रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन आईना, तस्वीरे इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा कुरसी, टेबल, पलंग घडी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़शेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साफ सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साफ करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटें नहीं कर पाते साफ नहीं रख उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर जाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद